Hello everyone, welcome to Quant Study. आज हम करने जा रहे हैं PERCENTAGE का फाइनल पार्ट, जो कि था इसका थर्ड पार्ट, और इसके साथ आपका PERCENTAGE चैप्टर ख़त्म हो जाएगा। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा हम Facebook और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। ये रहे आपकी स्क्रीन पर उनके लिंक्स। जैसे कि आपको पता है ये थर्ड लेक्चर है, तो इससे पहले दो लेक्चर जिन लोगों ने अटेंड नहीं किए, मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि आप उन लोग उन दो चैप्टर्स को जाके देखिए, उन्हें समझिए और उसी के बाद इस चैप्टर को कंटिन्यू करिए। उन दो चैप्टर्स का लिंक जो है, उन दो वीडियोस का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइडेड है। तो स्टार्ट करते हैं। ये पिछली जो कि डे टू की वीडियो थी उसके रिलेटेड एक क्वेश्चन है। मैं चाहूँगा कि आप ये क्वेश्चन अपनी कॉपीज़ पर नोट डाउन कीजिए और इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में पोस्ट करके बताइए। आगे बढ़ते हैं। ये रहा आज के सेशन का पहला question. Ratio between the expenditure and savings of a man is five is to four. If income is increased by twenty percent and saving is decreased by ten percent, then calculate percentage change in expenditure. आपको पता है कि एक इनकम जो है वो किस चीज़ से बनती है। जैसे फॉर एग्जांपल आप अभी कुछ time के बाद आप भी एक ऑफिसर स्केल पे या बैंक एसोसिएट स्केल पे होंगे, तो आपकी जो इनकम होगी आप क्या करेंगे, उसमें से कुछ खर्चा करेंगे जिसको हम एक्सपेंडिचर कहते हैं, और जो खर्चा करने के बाद पूरे मंथ के बाद जो आपके पास पैसे बचेंगे हम उसको सेविंग कहेंगे। तो हम कुछ ऐसा कह सकते हैं कि income is equals to expenditure plus saving. Income में से ही आप खर्चा करते हैं और जो पैसा बचता है उसको आप सेविंग कहते हैं। उसी बेस पे ये क्वेश्चन है। वीडियो को पॉज करें और इसे ट्राई करने की कोशिश कीजिए। अब मैं आपको इसका आंसर दिखाने जा रहा हूँ। जैसा कि मैंने कहा income is equals to expenditure plus saving. अब आपने क्या किया, मैंने आपको बताया कि क्वेश्चन के लास्ट में कहा है कि PERCENTAGE चेंज बतानी है हमें एक्सपेंडिचर में। तो जब भी PERCENTAGE या फिर रेशियो में आपको आंसर देना होता है तो आप क्वेश्चन की स्टार्टिंग से ही एजम्पशन पे कैलकुलेट करना शुरू कर देते हैं। आपको एग्जैक्ट फिगर पे काम करने की ज़रूरत नहीं होती। अब हमने क्या किया, एक्सपेंडिचर सेविंग की रेशियो थी फाइव इज़ टू फोर, हमने एक्सपेंडिचर को फिफ्टी मान लिया, सेविंग्स को फोर्टी मान लिया, तो इनकम हमारी क्या होगी, फिफ्टी प्लस फोर्टी नाइन्टी। अच्छा, अब उन्होंने कहा है कि इनकम बंदे की इंक्रीज हो रही है ट्वेंटी परसेंट से। मैंने आपको इंक्रीज डिक्रीज का भी बताया था कैसे कैलकुलेट करना है लास्ट वीडियो में, वही हमने यहाँ पे अप्लाई किया। इसकी इनकम इंक्रीज होके हो गई वन हंड्रेड एट, पहले थी नाइन्टी, अब हो गई वन हंड्रेड एट। वैसे ही डिक्रीज़ हुआ किस पे, सेविंग्स पे डिक्रीज़ हुआ। सेविंग्स पे कितने का डिक्रीज़ हुआ, टेन परसेंट का। सेम मेथड लगाया और सेविंग्स आ गई हमारी नहीं थर्टी सिक्स। अब क्या किया हमने, एक वैसा ही बॉक्स बनाया, यहाँ पे सेविंग्स लिख दिए, न्यू न्यू सेविंग है थर्टी सिक्स, पुरानी थी फोर्टी, न्यू इनकम है वन ज़ीरो एट, पुरानी थी नाइन्टी, और पुराना एक्सपेंडिचर था फिफ्टी। अब वन हंड्रेड एट से हम थर्टी सिक्स माइनस करेंगे तो हमारे पास न्यू एक्सपेंडिचर आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। यही चीज़ मैंने यहाँ पर मेंशन की है।
अब चेंज इन एक्सपेंडिचर क्या होगा, 72 था नया एक्सपेंडिचर, 50 था पुराना एक्सपेंडिचर, यानी कि एक्सपेंडिचर 22 यूनिट्स इंक्रीज हो रहा है और हमें वही PERCENTAGE चेंज बचानी है। तो न्यूमिनेटर में आ गया 22 यूनिट, यानी कितना चेंज हुआ, डिनोमिनेटर में आ गया ओल्ड एक्सपेंडिचर यानी 50 यूनिट्स, 100 से मल्टीप्लाई किया और 44% आ गया हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। In a school there are 15 more girls than boys. हमें नहीं पता टोटल कितनी गर्ल्स है, टोटल कितने बॉयज़ है, हमें बस इतना पता है कि लड़कियां जितनी भी हैं वो लड़कों से 15 ज़्यादा है। अब लड़कियों को हम 10% से इंक्रीज़ करेंगे और लड़कों को भी हम 16% से इंक्रीज़ करेंगे, तो इन दी एंड हमें 9 लड़कियां ज़्यादा मिलेंगी लड़कों से। तो हमें बताना है कि total number of student school में कितने हैं। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को, वीडियो को पॉज कीजिए अगर आप ट्राई करना चाहते हैं क्वेश्चन को। अब मैं आपको इसका सोल्यूशन दिखाने जा रहा हूँ। हमने क्या किया, बॉयज़ को बी ले लिया, गर्ल्स को बी प्लस फिफ्टीन ले लिया। अब आपने देखा कि हम बॉयज़ में 16% का इंक्रीज़ करेंगे वो 1.6 बी बन जाएगा। गर्ल्स में हम 10% का इंक्रीज़ करेंगे तो वो 1.1 बी प्लस 16.5। अब देख रहे हो बहुत सारी कैलकुलेशन पॉइंट्स में आ रही हैं, तो हम बी नहीं लेंगे, हम ऐसा करते हैं बी की जगह 100 बी ले लेते हैं। 100 बी लेने के बाद क्या आ गया, बॉयज़ हो गए हमारे 100 बी, गर्ल्स होगी 100 बी प्लस 15। अब इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, हमने दोनों को 100 से मल्टीप्लाई नहीं किया है, हमने सिर्फ बॉयज़ को 100 बी लिया है। गर्ल्स जो थी वो 100 बी से 15 ज़्यादा थी, यहाँ 1500 नहीं आना, यहाँ सिर्फ 15 ही रहेगा। अब 100 बी में जब हमने 16% का इंक्रीज़ किया, यानी बॉयज़ में 16% का इंक्रीज़ किया, हमारे पास आ गए 116 बी, ये आ गए न्यू बॉयज़। गर्ल्स में जब हमने 10% का इंक्रीज़ किया तो आप देखोगे पहले 10% आप इंक्रीज़ करोगे 100 बी में, वो बन जाएगा 110 बी। अब 15% में आप 10 इंक्रीज़ करोगे तो देखिए 15 का 10% क्या होगा, 1.5, वही 1.5 15 में ऐड होगा तो वो बन गया 16.5। तो गर्ल्स होगी 110 बी प्लस 16.5, ये है न्यू गर्ल्स। अब उन्होंने क्वेश्चन में कहा है कि ये सब करने के बाद लड़कियां अभी भी 9 ज़्यादा हैं लड़कों से, यानी कि हम गर्ल्स को बॉयज़ से माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आएगी, 9। वही चीज़ की गर्ल्स को बॉयज़ से माइनस किया 9 आया, इक्वेशन को सॉल्व किया minus six B plus sixteen point five B आया। अब हम सिक्स बी को दूसरी साइड ले गए, 9 को इस साइड ले आए, तो हमारे पास आ गया बी की वैल्यू 7.5 अपॉन 6। ये पॉइंट में आ रही है वैल्यू, अभी आपको इसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। अभी नेक्स्ट देखते हैं क्या चीज़ है। हमने बॉयज़ को क्वेश्चन के स्टार्टिंग में क्या लिया था, 100 बी। जब हम 100 से 7.5 अपॉन 6 माइनस करेंगे तो हमारा डेसिमल वाली वैल्यू सारी हट जाएगी और हमारे पास एक एग्जैक्ट फिगर आ जाएगी जो कि है 125। अगर लड़के 125 हैं तो 125 में आप 15 ऐड करोगे तो लड़कियां 140 आ जाएंगी, बिल्कुल आ जाएंगी। और टोटल स्टूडेंट कितने हो जाएंगे, 140 प्लस 125 जो कि होंगे 265। और ये रहा हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Wheat sold by shopkeeper contain 10% low quality of wheat. ठीक है, ठीक है। अच्छा, एक कौन, कुछ क्वांटिटी एक शॉपकीपर ने, अ, जो रखी है, जो बेची है, उसमें 10% थी लो क्वालिटी की, तो हाई क्वालिटी कितनी हुई, 90%। नेक्स्ट लाइन देखते हैं। अब हमें उसमें कुछ गुड क्वालिटी ऑफ क्वालिटी ऑफ वीट ऐड करनी है उस 150 केजी ऑफ वीट में। हमें स्टार्टिंग में नहीं मेंशन था कितनी है, पर यहाँ बता दिया कि कितनी है। अभी हम इसको रहने देते हैं क्योंकि एंड में पूछा है कि percentage of low quantity of becomes 5। अच्छा, इन्होंने कहा है कि हमें कितनी क्वांटिटी गुड क्वालिटी की ऐड करनी है कि जो 10% वाली जो लो क्वालिटी की PERCENTAGE थी वो 5% पे आ जाए। अब देखिए, हमने इसमें से कुछ सब्ट्रैक्ट नहीं करना, हमने सिर्फ ऐड ही ऐड करना है। तो यानी 150 जो इनिशियल क्वांटिटी थी उसमें भी कुछ ना कुछ क्वांटिटी ऐड होगी और वो इंक्रीज होगा। इसी बेस पे इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, वीडियो पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए। अब मैं आपको इसका आंसर दिखाने जा रहा हूँ। सबसे पहले हमने क्या किया, लो क्वांटिटी, उन्होंने कहा था 10% लो है, 90% हाई है, तो हमने 10 ले लिया लो और गुड ले लिया हमने 90, जो कि थी ओरिजिनल फ्रैक्शन। अब उन्होंने कहा कि जब सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाए, उन्होंने एंड में क्या कहा कि हमें 5% चाहिए अच्छी, अगर फाइव सॉरी 5% चाहिए हमें लो क्वालिटी की, तो 5% अगर लो क्वालिटी की होगी तो गुड, गुड कितनी होगी, 95%। वही चीज़ हमने लिखी। अब देखिए उन्होंने क्या कहा है कि कुछ एडिशन होनी है, कुछ सब्ट्रैक्शन नहीं होनी है। तो लो हम 10 को 5 नहीं बना सकते, जो नया वाला 5 है उसको हम 10 ज़रूर बना सकते हैं, ठीक है। वही इसको हमने 2 से मल्टीप्लाई कर दिया, लो लो जो क्वांटिटी बनी 10 और गुड क्वांटिटी बनी 190। यानी कि आप देख रहे हो पुराना जो था 150 केजी की उन्होंने वैल्यू दी हुई है। अब हमने क्या किया है, जो ऊपर है, जो ओरिजिनल है, जिसको मैंने रेड पेन से ओल्ड लिखा हुआ है, उन दोनों का सम करोगे तो 100 ही आएगा। इस 100 की वैल्यू उन्होंने क्वेश्चन में दी हुई है 150। अभी तक हम एजम्पशन पे काम कर रहे थे ना, अब हमें अगर एक एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए तो हमें उसको किसी एग्जैक्ट जो ये असम्पशन है उसको किसी एग्जैक्ट वैल्यू से कंपेयर करना ही पड़ेगा। तो 150 ही वो एग्जैक्ट वैल्यू थी जिससे हम कंपेयर करेंगे। 100 को हमने 150 से कंपेयर किया, हमारे पास 1 की वैल्यू आ गई 1.5, ठीक है। अब उन्होंने क्या कहा, एडिड वीट कितनी है गुड क्वालिटी की, क्योंकि एंड इन दी एंड हमें गुड क्वांटिटी पे ही काम करना है, हमें टोटल पे काम नहीं करना। पहले थी 90, अब हो गई 190, तो हमने कितनी गुड क्वांटिटी ऐड की, 100 यूनिट्स हमने ऐड किए। अच्छा, अब ऊपर आपने देखा कि 100 यूनिट की क्या वैल्यू थी, 150 थी, और जिससे 1 की वैल्यू 1.5 आई। तो लो, चलो हमें 1 की वैल्यू को यूज़ ही नहीं करना पड़ा क्योंकि हमारे पास सीधी सीधी 100 की वैल्यू 150 थी। वही 100 यूनिट्स हमने ऐड किए हैं तो 100 यूनिट्स की वैल्यू आ गई 150 केजीज। यानी कि हम इसमें गुड क्वांटिटी के 150 केजीज ऐड करेंगे तो जो 10% लो क्वालिटी वीट थी वो डिक्रीज़ होके हो जाएगी 9%। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। पेट्रोल का प्राइस 25% से इंक्रीज़ हुआ है, तो एक कार, जो बंदा कार चलाता है उसको कितना कम पेट्रोल को कंज्यूम करना चाहिए ताकि उसका ओवरऑल एक्सपेंडिचर सेम रहे।
अब देखिए एक्सपेंडिचर क्या होगा, जितना आप पेट्रोल गाड़ी में पेट्रोल डलवा रहे हो मल्टीप्लाइड बाय जितनी आप गाड़ी चला रहे हो। अगर पेट्रोल इंक्रीज हो रहा है एक्सपेंडिचर इंक्रीज हो रहा है, अगर आप गाड़ी ज़्यादा चला रहे हो एक्सपेंडिचर तब भी इंक्रीज हो रहा है। अब इन्होंने क्वेश्चन में कहा है कि पेट्रोल इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, तो एक्सपेंडिचर सेम रहना है। तो ऑब्वियस सी बात है अगर पेट्रोल इंक्रीज हो रहा है तो एक्सपेंडिचर को सेम रखने के लिए हमें कंजप्शन को डिक्रीज़ करना ही करना पड़ेगा, ये कॉमन सेंस की बात है। तो चलिए इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, अगर नहीं भी बनता तो मैं आपको इसका आंसर दिखाने जा रहा हूँ। ये रहा पेट्रोल की ओरिजिनल प्राइस हमने 100 एज्यूम कर ली, 25% का इंक्रीज़ हुआ तो पेट्रोल की न्यू प्राइस क्या होगी 125। अब इसी से हम एक ओल्ड कंजम्पशन निकाल ले। अगर हम ओल्ड कंजम्पशन को 125 मान लेते हैं तो क्या करेंगे, और उसको हम न्यू कंजप्शन के time उसको हम 100 बना देते हैं, 125 को हम 100 बना देते हैं। तो जब मल्टीप्लिकेशन होगी, आप देखिए ओल्ड प्राइस और ओल्ड कंजप्शन की, न्यू प्राइस और न्यू कंजप्शन की, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन से एक्सपेंडिचर सेम रहेगा। 100 इंटू वन ट्वेंटी फाइव एक साइड रहा, 125 इंटू हंड्रेड दूसरी साइड रहा, तो एक्सपेंडिचर हमारा सेम रहा। तो हमने सिर्फ एक प्राइस के दम पे हमने कंजप्शन एज्यूम कर ली, उस कंजम्पशन को एज्यूम करने के बाद उसको हमने उसी प्राइस के दम पे डिक्रीज़ भी कर दिया। तो अब क्या आ गया, old consumption 125 units, new consumption 100 units. अच्छा, PERCENTAGE डिक्रीज़ कितना हो रहा है, आपने देखा पहले 125 था, अब 100 है, यानी 25 यूनिट्स हम डिक्रीज़ कर रहे हैं पुरानी वाली में। और पुरानी वाली कंजप्शन क्या थी, 125, वही हमने 25 न्यूमिनेटर में लिखा, 125 डिनोमिनेटर में लिखा, 100 से मल्टीप्लाई किया, हमारी PERCENTAGE डिक्रीज़ आ गई कंजप्शन की 20%। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, बिल्कुल सेम है, बस वहाँ पेट्रोल था, यहाँ पे शुगर कर दिया हुआ है, और वहाँ पे भी कंजप्शन की बात चल रही थी, यहाँ पे भी शुगर की कंजप्शन की ही बात चल रही है, और PERCENTAGE तो बिल्कुल सेम है, फिगर्स भी नहीं मैंने बदली, सेम टू सेम है। ये तो आपसे क्वेश्चन हो ही जाना चाहिए। एक बार वीडियो को पॉज कीजिए और इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए। अब मैं आपको इसका सोल्यूशन दिखाने जा रहा हूँ। ये रहा सोल्यूशन, वही चीज़ लिखी है। हमें पता है कि एक पैकेट की प्राइस जो है, और हम अगर 10 पैकेट ले रहे हैं, उन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास टोटल प्राइस आ जाएगी। अब कंजप्शन क्या होती है, जितने ज़्यादा पैकेट हम कंज्यूम करेंगे उतनी कंजप्शन इंक्रीज़ होगी, जितने कम पैकेट हम यूज़ करेंगे उतनी कंजप्शन डिक्रीज़ होगी। वही चीज़ हमने की जो हमने पिछले क्वेश्चन में की थी, ओल्ड प्राइस को 100 माना, न्यू प्राइस 125 होगी। ओल्ड कंजप्शन को हमने न्यू प्राइस से कंपेयर करके 125 माना, तो हमारी न्यू कंजप्शन हमें क्या करनी पड़ेगी, न्यू कंजप्शन हमें ओल्ड प्राइस के जितनी लानी पड़ेगी, ताकि इन दोनों का प्रोडक्ट सेम आए और हमारा जो टोटल एक्सपेंडिचर है वो चेंज ना हो। ठीक है, ओल्ड कंजप्शन 125, न्यू कंजप्शन 100, वही चीज़ आ गई, 25 से डिक्रीज़ हो रहा है, रिडक्शन कितनी हो रही है कंजप्शन में 25, ओल्ड कंजप्शन क्या थी 125 डिनोमिनेटर में 100 से मल्टीप्लाई किया 20%, इसका भी आंसर आ गया। अगर आपका ये क्वेश्चन बिना इस सॉल्यूशन को देखे सॉल्व हो गया तो यानी आपको ये कंसेप्ट टोटली क्लियर हो गया।
अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। एक लड़की है राधा, उसने क्या किया, उसने कहा कि इस महीने वो अपनी 25% सैलरी तो सेव करेगी ही करेगी, बट कुछ ना कुछ चीज़ें महंगी हो गई या उसको कुछ सामान खरीदना पड़ा जिसकी वजह से उसकी जो, वो जो उसने जो डिसाइड किया था 25% वो उतना नहीं सेव कर पाई, वो सिर्फ 2500 रुपीज़ सेव कर पाई। और 2500 रुपीज़ क्या थे, उस 25% जो उसने डिसाइड किया था उसका 40% थे। अगर आपको याद हो मैंने पिछली वीडियो में एक क्वेश्चन करवाया था, सिमिलर क्वेश्चन था कि एक वो लड़की थी जिसने एनजीओ में डोनेट करने का सोचा था, पर उस डोनेट करने के time उसने क्या किया कि ओरिजिनल नहीं दिया, उसने 75% ही दिया जो उसने डिसाइड किया था। बिल्कुल वैसा क्वेश्चन है, इस वीडियो को पॉज करो और इस क्वेश्चन को ट्राई करो, ये डेफिनेटली बन जाएगा। जिन जिन लोगों ने पिछली वीडियो देखी है उनसे ये क्वेश्चन डेफिनेटली बनेगा ही बनेगा। अब हम जाते हैं इसके सॉल्यूशन पे। वही चीज़, राधा की सैलरी हमने 100 एज्यूम की, उसने डिसाइड किया था कि उसमें से 25 यूनिट्स वो दे देगी, पर अब हमने क्या एज्यूम किया है तो हम 2500 पे काम नहीं कर सकते, 2500 एक एग्जैक्ट फिगर है, हम काम करेंगे PERCENTAGE पे। और हमें दिख रहा है कि जो उसने एज्यूम किया था, यानी कि जो उसने 25 यूनिट्स देने के सेव करने के एज्यूम किए थे, अब वो उसका सिर्फ 40% ही सेव कर पा रही है, यानी वो अब सिर्फ 10 यूनिट्स ही सेव कर पा रही है। अब आइए नीचे, अगर वो टेन यूनिट्स जो है सेव कर रही है तो वो एक्सपेंडिचर कितना लगा रही होगी, 90 यूनिट्स। ये था न्यू सेक्शन। वैसे ही पुरानी में देखें, अगर उसने डिसाइड किया था कि वो 25 यूनिट सेव करेगी तो वो एक्सपेंडिचर कितने यूनिट्स का करेगी, 75 यूनिट्स का। वही चीज़ मैंने यहाँ पर लिखी है। अब इन्होंने क्वेश्चन में पूछा है what percent her expenditure was increased. Old expenditure आपको दिख रहा है 75 है, न्यू एक्सपेंडिचर आपको दिख रहा है 90 है, यानी कि 15 यूनिट्स का इंक्रीज हुआ है उसके एक्सपेंडिचर में। वही 15 यूनिट हमने न्यूमिनेटर में लिखा, 75 हमने डिनोमिनेटर में लिखा, 100 से मल्टीप्लाई किया और हमारा आंसर आ गया 20%। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन। ये एक बिल्कुल नया पैटर्न है, ये है वोट्स और इलेक्शन बेस्ड क्वेश्चन है। इसके मैं आपको दो क्वेश्चन कराऊंगा और आपको इसके भी कंसेप्ट टोटली क्लियर हो जाएंगे। अगर आपने पहले कभी ये क्वेश्चन किए हैं तो एक बार इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए, अगर आपने नहीं किए हैं तो मैं आपको इसका सोल्यूशन अभी दिखाने जा रहा हूँ। सबसे पहले बात करते हैं क्वेश्चन है क्या। दो कैंडिडेट्स के बीच इलेक्शन थी, eleven one by nine percent voters ने तो वोट ही नहीं दिया, उन्होंने कहा हमें वोट ही नहीं देना, हमें भरोसा ही नहीं किसी पे, ठीक है। तो नेक्स्ट जो थे जिन twelve one by two voters ने वोट दिया वो फर्जी थे। वो सपोज कर लो कुछ भी हो सकता है, वो दो बार वोट देने आ गए या फिर उनके पास वोटर कार्ड नहीं था या फिर किसी और की आइडेंटिटी के थ्रू उन्होंने वोट दे दिया, वो इनवैलिड हो गए। वोट उन्होंने डाले पर इन दी एंड वो इनवैलिड हो गए। अब जो बचा हुआ वोट होगा हमें सिर्फ उस पर काम करना है। इधर उन्होंने लिखा है winner won the election getting 60% of valid votes. Valid votes वो जो इलेवन वन बाई नाइन को और ट्वेल्व वन बाई टू को निकालने के बाद बचे, ठीक है, and won by seven thousand votes.
इस लाइन का बहुत इंपॉर्टेंस है, वॉन बाय सेवन थाउजेंड वोट्स, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ, आपके और आपके फ्रेंड दोनों ने सपोज कर लीजिए एक एग्ज़ाम दिया है और आप कहते हो कि मैंने, मेरा जो एग्ज़ाम है उससे मेरे मार्क्स जो है सेवेंटी ज़्यादा हैं। यही चीज़ आ गई, जो विनर जिसने ये जीता है, इलेक्शन जीती है, उसके वोट्स लूज़र से सेवन थाउजेंड ज़्यादा हैं। ठीक है, ये सेवन थाउजेंड सिक्सटी परसेंट से आप कंफ्यूज मत कर देना, ये ज़्यादा की बात चल रही है, यानी विनर माइनस लूज़र की बात चल रही है। ये आ गई एग्जैक्ट फिगर जिसको हम एंड में कंपेयर करेंगे। पूरा क्वेश्चन हम एजम्पशन पे ही करेंगे, एक बार ट्राई करो ये क्वेश्चन। अब मैं आपको इसका आंसर दिखाने जा रहा हूँ, ये रहा इसका कोई आंसर। अच्छा अच्छा, आपने देखा होगा अभी तक हमने हर चीज़ स्टार्ट की, हंड्रेड यूनिट्स एज्यूम किए, हंड्रेड यूनिट्स एज्यूम किए। क्या हम इसमें हंड्रेड यूनिट्स ले सकते थे? बिल्कुल ले सकते थे, पर वो क्या है हमारी कैलकुलेशंस को थोड़ा मैसी कर देता, क्योंकि eleven one by nine percent आपको फर्स्ट वीडियो में याद होगा मैंने फ्रैक्शन वैल्यू लर्न करने को कही थी। तो eleven one by nine percent होता है वन बाई नाइन। जब आप हंड्रेड को नाइन से डिवाइड करोगे वो एक नई फ्रैक्शन आ जाएगी और फ्रैक्शन को सॉल्व करना आगे आगे मुश्किल होता जाएगा। तो इसी क्वेश्चन के थ्रू मैं आपको बताऊँगा कि जो हम हंड्रेड लेते हैं, हम उसके अलावा कोई और नंबर भी ले सकते हैं। आपको वो नंबर कैसे लेना है वो आप डिसाइड करेंगे और उसका लेने का तरीका मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। आपने देखा आपको इस क्वेश्चन में दो जगह परसेंटेजेस दी है, एक eleven one by nine percent, एक ट्वेल्व वन बाई टू परसेंट। अब आपको पता है eleven one by nine percent की फ्रैक्शन वैल्यू है one by nine, twelve one by two percent की फ्रैक्शन वैल्यू है वन बाई एट। अब आप एक ऐसा नंबर लोगे जो इस नाइन और एट का मल्टीपल होगा, ताकि इन फ्यूचर आपको उस नंबर को डिवाइड करना पड़े इन फ्रैक्शन से, इन, ठीक है, तो आपका एक एग्जैक्ट फिगर आ जाए, आपको फ्रैक्शन में काम ना करना पड़े फर्दर। ठीक है, तो हमने क्या किया, नाइन एट को मल्टीप्लाई कर दिया, सेवन ट्वेंटी आ गए, सेवेंटी टू आ गया हमारे पास एक एलसीएम। तो हमने क्या किया, सेवन ट्वेंटी टेन से मल्टीप्लाई किया और सेवन ट्वेंटी वोटर्स एज्यूम कर लिए कि टोटल वोटर्स थे सेवन ट्वेंटी। अब आगे चलते हैं, लेफ्ट साइड में देखिए टोटल वोटर हमने 720 एज्यूम किए, उन्होंने कहा वन बाय नाइन ने तो वोट ही नहीं दिया। जब आप सेवेंटी, सेवन ट्वेंटी को वन बाय नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे आपके पास आ जाएगा एटी, यानी कि सेवन ट्वेंटी में से एटी वोटर्स थे जिन्होंने वोट ही नहीं दिया। फिर बचे कितने, सिक्स फोर्टी बचे जिन्होंने वोट किया। अभी क्वेश्चन यहाँ खत्म नहीं हुआ, उन्होंने आगे इनवैलिड की भी बात की थी जो कि आप राइट साइड पे देख सकते हैं। सिक्स फोर्टी ने वोट किया, उसमें से one by eight, twelve one by two percent की फ्रैक्शन वैल्यू है one by eight, one by eight के वोट जो थे वो इनवैलिड हो गए, यानी इसमें से अस्सी और निकल गए जिनके वोट थे इनवैलिड। अब वैलिड कितने बचे, फाइव हंड्रेड एंड सिक्सटी बचे हमारे पास वैलिड। अब उन्होंने क्या कहा कि जो विनर है इन वैलिड वोट्स में से, यानी इन 560 वोट्स में से विनर को मिले हैं 60%, तो लूजर को कितने मिले होंगे, 40%। जब इनको रेशियो में कन्वर्ट करेंगे तो आ जाएगा विनर के पास अगर 3 यूनिट्स वोट आए हैं तो लूजर के पास 2 यूनिट वोट आए हैं। ठीक है, अब हम इन दोनों को सम करें तो थ्री प्लस टू होता है फाइव, फाइव को हम 560 से कंपेयर करेंगे, 1 की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 112। अब ये 1 की वैल्यू जो हमने स्टार्टिंग में 720 लिया उसके लिए नहीं है, ध्यान रखना ये 1 की वैल्यू सिर्फ इस 560 के लिए है, क्योंकि हमने 560 को थ्री इज टू टू की रेशियो में डिवाइड की है। तो हम 1 की वैल्यू डालेंगे, अब एक और चीज़ है, या तो हम three one one hundred twelve को थ्री से मल्टीप्लाई करें हमें विनर के वोट्स पता चलेंगे, टू को वन हंड्रेड ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करें हमें लूज़र के वोट्स पता चलेंगे, या फिर उन्होंने क्वेश्चन में क्या कहा है कि जो जीता है, जो विनर है वो सेवन थाउजेंड वोट्स से जीता है, यानी कि विनर माइनस लूजर क्या है, सेवन थाउजेंड वोट्स, वैलिड वोट्स की बात चल रही है। तो इनको ऐसा करते हैं हम कि रेशो में ही माइनस कर देते हैं। क्यों पहले हम थ्री से वन हंड्रेड ट्वेल्व को थ्री से मल्टीप्लाई करें, टू से मल्टीप्लाई करें, फिर माइनस करें, आ जाके वही चीज़ आएगी। तो उसके बजाय हमने थ्री और टू को सीधा सीधा ही माइनस कर दिया। तो हमारे पास क्या आया कि जो विनर के वोट्स हैं वो वन यूनिट ज़्यादा हैं लूज़र से, और वन यूनिट की वैल्यू क्या है यहाँ पे वन हंड्रेड ट्वेल्व। ये अभी फाइव सिक्सटी की ही बात चल रही है। अब यहाँ राइट साइड में देखिए, ये वन हंड्रेड ट्वेल्व वही वोट्स हैं जिसकी एग्जैक्ट वैल्यू हमें सेवन थाउजेंड दी गई है, ठीक है। मैंने आपको अभी अभी क्वेश्चन में बताया ये जो वन हंड्रेड ट्वेल्व था ये सिर्फ फाइव सिक्सटी के लिए था, ये ओवरऑल वोट के लिए नहीं था। तो ये वन हंड्रेड ट्वेल्व हमने थ्री माइनस टू करके वन को वैल्यू दी वन हंड्रेड ट्वेल्व की, और वन हंड्रेड ट्वेल्व यूनिट्स को हमने एग्जैक्ट वैल्यू दी सेवन थाउजेंड की, क्योंकि विनर जो है वो लूजर से सेवन थाउजेंड वोट्स से जीता है। तो वन की वैल्यू क्या आ जाएगी इसमें, सेवन थाउजेंड बाई ट्वेल्व। अब ये वाली जो वन की वैल्यू है ना, हम ये सेवन ट्वेंटी के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। टोटल वोटर्स कितने थे, सेवन ट्वेंटी। अब हमने सेवन ट्वेंटी को सेवन थाउजेंड बाई वन हंड्रेड ट्वेल्व से मल्टीप्लाई किया, हमारा आंसर आ गया टोटल वोटर्स थे फोर्टी फाइव थाउजेंड। इस पूरी स्टेटमेंट में सिर्फ एक कंफ्यूज करने वाले पॉइंट यही था जो यहाँ पे हमने वन की वैल्यू वन हंड्रेड ट्वेल्व निकाली, ठीक है। इसके अलावा और कोई पॉइंट नहीं था जो कंफ्यूज कर सकता है आपको। इस वीडियो को अगर आपको एक बार में समझ नहीं आई, पॉज कीजिए, वापस जाइए, दोबारा सुनिए, समझ आपको आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In an election between two candidates ten percent voters ने वोट ही नहीं दिया, सिक्सटी वोट्स इनवैलिड डिक्लेयर हो गए। पिछले क्वेश्चन में भी जो इनवैलिड डिक्लेयर हुए थे वो भी PERCENTAGE थी, पर इसमें एग्जैक्ट वैल्यू है। तो ये है इन दोनों क्वेश्चन का डिफरेंस, जिसकी वजह से पूरा क्वेश्चन ही चेंज हो जाएगा। पर हम सेम मेथड से कैसे करना है इस क्वेश्चन को सॉल्व वो देखेंगे। नेक्स्ट लाइन है कि the winning candidate score forty percent of total votes. पिछले क्वेश्चन में वैलिड वोट्स की बात की थी, इसमें टोटल वोट्स की बात की है। And he won the election by three hundred eight votes. By का मतलब विनर और लूजर का डिफरेंस होगा, और वो डिफरेंस की एग्जैक्ट वैल्यू है three hundred eight. Find total number of voters. अब देखिए इसमें कोई मैसी सी PERCENTAGE नहीं है, एक फोर्टी सेवन है, पर वो आगे जाके वो एंड में है कि, अ, विनिंग जो टोटल वोटर्स हैं उसका फोर्टी सेवन परसेंट लेना है। तो इस क्वेश्चन में हम हंड्रेड से शुरू कर सकते हैं क्वेश्चन को। हमने क्वेश्चन किया let total number of voters भी हंड्रेड, जिन्होंने वोट नहीं दिया वो दस आ गए, जिन्होंने वोट दिया वो नाइन्टी आ गए। अब उन्होंने क्या कहा, नाइन्टी परसेंट वोट में से जो सिक्सटी, सिक्सटी एक एग्जैक्ट फिगर है, नाइन्टी परसेंट वोट में से सिक्सटी जो थे वो इनवैलिड थे, तो वैलिड क्या होंगे, नाइन्टी परसेंट माइनस सिक्सटी, ये होंगे वैलिड वोट्स। अब एक चीज़ देखिए, उन्होंने कहा विनर को जो है वो टोटल वोट्स के 47% दिए गए हैं। अब एक चीज़ देखिए, जो विनर को जो वोट मिले होंगे वो वैलिड वोट ही होंगे, वो टोटल का जो इनवैलिड वाला पोर्शन है उससे तो उठा के उसको वोट दिए नहीं गए होंगे। तो देखा जाए तो हम वैलिड वोट्स की ही बात कर रहे हैं, बस उन्होंने आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए 47% ऑफ टोटल वोट्स की बात की है। अब 47% जो टोटल वोट्स किए हैं तो लूज़र के पास कितने वोट होंगे? अगर विनर के पास 47% है तो लूज़र के पास हम 90 से 90% माइनस 60 से ये 47% माइनस कर देंगे, ठीक है, और लूज़र के आ जाएंगे 43% माइनस 60, 60 एग्जैक्ट फिगर है, 47 और 43 जो हैं वो हैं PERCENTAGES। अब उन्होंने क्वेश्चन में एक और चीज़ कही है कि विनर जो है वो लूज़र से जीता है 308 वोट से, जो कि मैंने यहाँ पर आपको दिखाया है क्लियरली। तो ये सब करने के बाद हमें क्या दिख जाएगा, विनर के वोट्स 47% माइनस लूज़र के वोट्स, जब हम माइनस करेंगे तो 43% माइनस का हो जाएगा और माइनस सिक्सटी प्लस का हो जाएगा, इज इक्वल्स टू 308 वोट्स। वही चीज़ हमने लिखी, जब हम इसको सॉल्व करेंगे हमारे पास आ जाएगा 4% की वैल्यू 248। अगर हमारे पास 4% की वैल्यू 248 है तो हम 100% की वैल्यू निकाल सकते हैं, बिल्कुल। टू बस टू फोर्टी एट को 4 से डिवाइड किया और 100 से मल्टीप्लाई कर दिया, तो यानी हमारे पास टोटल वोटर्स आ गए 6200। इस वे में ये क्वेश्चन उस, उस पिछले क्वेश्चन से अलग था क्योंकि हमने उसमें PERCENTAGES में काम किया और हमारा क्वेश्चन ईजिली सॉल्व होता गया। इसमें एक एग्जैक्ट फिगर आ गई थी जिसकी वजह से हम डायग्राम में ही वैल्यूज़ नहीं निकाल पाए, हमें एंड में इक्वेशन में वैल्यू निकालनी पड़ी। इसी के साथ हमारा PERCENTAGE चैप्टर के सारे कंसेप्ट खत्म होते हैं और आज हमारा फाइनली PERCENTAGE चैप्टर ख़त्म हो जाता है। प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.